जहें बच्चो आप सभी का स्वागत है अपने YouTube चैनल Chemistry आपकी हैस्टक जीओ तो बच्चो को आते नहीं है बच्चे कोईशन छोड़ जाते हैं बाग जाते हैं इसा है जैसे लड़ू इसमें जो है बिना लॉग टेवल के मैं तुम्हें लॉग की वैल्यू निकालना सिका रहा हूँ ठीक है ध्यान दीजिए मैं लाया हूँ आपके लिए बिल्कुल घरेलू नुकसा घरेलू तरीका तो ध्यान दीजिएगा तो किस तरह से हम जब भी लॉ लॉग 2 की वैल्यू लॉग 3 की वैल्यू लॉग 4 की वैल्यू लॉग 5 की वैल्यू लॉग 6 की वैल्यू लॉग 7 की वैल्यू लॉग 8 की वैल्यू लॉग 9 की वैल्यू लॉग 10 की वैल्यू तो इसकी वैल्यू तो जनरेली याद होनी चाहिए बहुत आसान जैसे लॉग 1 की 0.00, यानि कि माल लीज़े 0 है, log 2 की value 0.3, log 3 की value 0.48, log 4 की value 0.6, log 5 की value 0.7, log 6 की value 0.78, log 7 की value 0.84, log 8 की value 0.9, log 9 की value 0.95, and log 10 की value 1, तो इस तरह सा हमारे पास इसकी value याद होनी चाहिए, अगर ये टेबल याद है, तो कोई सा भी log तुम निकाल सकते हो बेटा, तो ध्यान दीज यहाँ पर बस इतना ही याद रखना है, कि log 1 से लेका 10 की value, log 1 की value 0, और log 10 की value 1, तो इसका मतलब सारी value उसके बीच में होगी, पॉइंट में होगी, तो इस तरह से ये table याद रखनी है, साधे साथ यहाँ पर जो है, दो चार कुछ tricks यहाँ पर याद रखनी, जो मैं आपके पहले trick है, कि हमारे पास इस तरह से log A into B आएगा, तो हम इसको किस तरह से solve करेंगे, इसको करेंगे बेटा, log A plus log B solve करेंगे, इसको दूसरा अगर हमारे पास आएगा, इस तरह से log A upon B, तो इसको किस तरह से करेंगे, log A minus log B से solve करेंगे, और तीसरा हमारे पास किस तरह से, log A की power plus minus b है ना a की power plus minus b चाए power plus में हो चाए minus में हो तो उस तरह से power आगे आ जाती है log की यानि कि plus minus b log a इसको solve करेंगे और चोथा बहुत ज़्यादा important बहुत ज़्यादा क्योंकि यह बच्चों को नहीं पता है ठीक है तो बहुत ज़्यादा important किस तरह से कौनसा कभी कभी यहाँ पर question अटक जाता है log minus log a into 10 to the power minus b माल लिजे इस तरह से कभी questions आ गया तो इसको solve किस तरह से करना है इसका solution है बेटा इसका solution बहुत आसान है कि हम जो यह b है इसको पहले b लिख दीजे फिर minus लिख दीजे और log a कर दीजे a कौनसा है यह वाला तो इस पे बहुत ही ज़्यादा easy हमारे पास इतनी बड़ी questions बहुत आसानी से हमारे पास हो जाती है तो यह बिलकुल देसी तरीका में तो चलिये जैसे इस पे कुछ questions करते है माल दीजे इस पे कोई questions हम कर रहे है किस वाले पे कोई questions कर रहे है माल दीजे कोई question हम दे दया हमारे पास कि भाई इसको कर ह duo minus log 3 into 10 to the power minus 4 इसको जैसे हम solve करने जा रहे है तो दियान दीजिए इसको किस तरह से solve करेंगे मैं बोर रहा हूँ इसको इसके through solve करेंगे तो B कौन सा इसमें 4 है तो रख देंगे 4 है ना, minus log A, A कौन सा है बटा A कौन सा है, A कौन सा है यह वाला है, तो यानि कि 3 यहां पर आ गया, तो हमें पता है 4 minus, log 3 की value log 3 की value देखिएगा, log 3 की value क्या है, 0.48 तो रख दीजिए यहां पर 0.48 तो यहां पर इसको solve करके क्या हैगा, minus कर दोगे तो आ जागे 3.52 तो इस तरह से हमारे पास बहुत आसान बन जाता बेटा, ऐसा है जैसे लड़ो, बिल्को चुड़ियों में होता है यह चीज़ है, तो दूसरा question जैसे माल लिजे इस पर दूसरा question भी कर लेते हैं एक दूसरा भी कर लेते हैं, बोलते हैं, सर्क, एक बार फिर से करवा दीजिएगा, तो फिर से देखिएगा, दूसरा question दे रखा है, कुछ इस तरह से माल लिजे, चलो, log 2 into 10 to the power minus 3, इस तरह से दे रखा है तो करो, इसको solve, कैसे, बहुत आसान है देखो, मैं बोल रहा है, इसको इस पे लगाना है, तो यहाँ पर b काउंस है, b यहाँ पर 3 हो जाएगा, 3 minus ठीक है, log निकाला a, a यहाँ पर क्या हो जाएगा, 2 तो 2 की value देखिए, बेटा, log 2 की value है 0.3, यानि कि 3 minus log 2 की value है, 0.3, तो क्या आजाएगा, यहाँ से, क्या आजाएगा, यहाँ से 3 minus, यह आजाएगा, 2.7 तो इस तरह से बहुत आसान है हमारे पास, चीक है, तो यह हमारे पास हो गया, आप इन 3 हो ट्रिक्ट equations करते हैं माल लीज़े हमारे पास, यह बोल दिया 10 तक की value तो याद है, 10 तक की value तो याद बोल दिया, लेकिन उसने बोल दिया, माल लीज़े log 100 की value निकाली है लोग 100 की होगा, तो log 100 की होगा इसको हम क्या लिख सकते है, 10 की power लिख सकते है Log 10 की power 2, इस तरह से लिख सकते है तो यहाँ पर इसको solve करेंगे तो क्या हो, जाएगा 2 log 10, log 10 की value 1 होती है याने कि 2 into log 10 की value 1 तो 2 बओन-जा 2 तो इस तरह से log 100 की value आगे ऐसे जो है thousand की भी निकास सकते 200-300 कुछ भी निकास सकते बैटा बहुत आसान है ऐसे मान लिजिए उसने log thousand दे दिया log thousand दे दिया तो इसको हम क्या लिख सकते हैं 10 to the power 3 लिख सकते हैं याणि कि log 10 to the power 3 और हम बात करें जब जो power होती है ओ पहले आ जाती है जैने कि 3 log 10 और log 10 की value 1 होती है तो क्या answer आगया बैटा 3 answer आगया है ना बहुत आसान है ऐसा है जैसे लड़ू तो चलिए हम बात कर रहे है इतना तो आसानी ये चीज़े तो बन गई कि हमारे पास ये है मानली से तुमने बोला कि सर आप तो जो है बहुत आसानी से कर रहे है ये चीज़े जो है क्योंकि यहाँ पर बिल्कुल multiply वाली value आप कोई ऐसी value आगी जैसे odd है जिसका multiplication से नहीं हो पा रहा है तो उसको कैसे करें जैसे मानली से बोल दिया सर इसको करें log 19 की निकाल के दिखाओ log 19 यानि कि 19 की value तो क्या करना है एक बात ध्यान रखिए बहुत important चीज़े मैं बता रहा हूं यहाँ पर बहुत important चीज़े इसको दो तरीके से हम solve कर सकते हैं हमें बोल रहा है log 19 log 19 बोल रहा है निकालने के लिए नहीं log 19 नहीं निकाल रहे है ठीक है यानि बोल रहा है log 19 निकालो तो हम नहीं निकालेंगे log 19 बाई हम जो है क्यों नहीं निकालेंगे क्योंकि यहाँ पर यह equally नहीं टूट रहे है तो हम क्या करेंगे इस conditions में हम क्या करते हैं या तो इससे छोटी वाली की value निकाल देते हैं या फिर इससे बड़ी वाली की value लिकाल दिया जैसे log 20 निकाल दिया तो देखो दोनों से यह हमारे पास log 19 की value निकल क्या गई जैसे अगर यहाँ से करते हैं यहाँ से करते हैं तो हम इसको क्या करेंगे log 6 into 3 का सकते हैं वेटा है दोनों को add कर दीजिएगा तो add करा तो 6 और 1.26 आ गया बेटा यह अंसर हमारे पास यह log 18 की value है अब एक बात ध्यान रखना log 18 की value 1.26 आगी अब इसकी value 1.26 आगी तो 19 19 का है 18 से बस एक digit बढ़ा है जब भी एक digit बढ़ेगा तो हमने क्या करना है जो value आई होगी उसको point के बाद दूसरी digit है उसमें क्या कर देना है 2 को बढ़ा देना है 2 को क्या कर देना है बढ़ा देना है इंक्रीज कर देना है तो जैसे हम बात करें अब log 19 की value निकाल रहे log 18 की value 1.26 है हम बोड़ रहें point के बाद दूसरी digit होगी उसमें 2 increase कर दा है तो इसका मतलब यह आ गई log 19 की value ऐसे भी अगर हम यहाँ से भी log 20 से भी log 19 की value निकाल सकते है 20 से भी हम 19 की value निकाल सकते है किस तरह से तो देखिएगा log 20 को हम क्या लिख सकते है हम इसको इस तरह से लिख सकते है log 2 into 10 और इसको कैसे करेंगे log 2 plus log 10 log 2 की value देखिएगा 0.3 plus log 10 की value 1 तो क्या हो गया 1.3 तो यह हो गया 1.3 यानि 1.30 हम लिख सकते है देहान दीशेगा अब यह 20 की value है तो हमें क्या चाहिए 19 यानि कि इससे 1 digit कम चाहिए यहाँ पर 1 digit ज़्यादा चाहिए थी तो हमने 2 को increase करा यहाँ पर 1 digit कम चाहिए तो दूसरी value से हमें क्या करना पड़ेगा point के बाद जो दूसरी value होगी उससे 2 को decrease करना है बस इस तना ध्यां रखना कि अगर बड़े का निकार रहे तो 2 कम करना है और छोटे का निकार रहे तो 2 ज़्यादा करना है तो देखिएगा हम इसमें से 2 गट आ रहे है यानि कि point 30 यानि कि इसमें से 2 गट आ रहे है तो क्या आएगा हमारे पास 1.28 इस तरह से हमारे पास आ गया और यह हमारे पास क्या निकल के आएगे log 19 की value तो log 19 की value हम इस तरह से भी निकाल सकते हैं यानि कि छोटे से भी निकाल सकते हैं अगर छोटे से निकाल रहे हैं तो जो value आएगी उसके point के बाद दूसरी digit होगी उसमें 2 increase कर देना है और अगर बड़े से निकाल रहे हैं यानि कि 20 की निकाल रहे हैं तो फिर point के बाद दूसरी digit होगी उसमें से 2 कम कर देना है तो इस तरह से हमारे पास ये निकल के आएगा जैसे एक question और करते हैं दूसरा question करते हैं ये तो आगया 99 चापिय चापिय आगय बढ़ते हैं तो चलिए जैसे जब दूसरा question हम कर रहे हैं हमारे पास जैसे question दे दिया log जैसे 37 की value निकालने के लिए बोड रहा है या फिर log 99 की value निकालने के लिए बोड रहा है हमें पता है 37 हमने नहीं निकालना है हमने एक छोटी है फिर इसे बड़ी दीजी निकालने तो मालिज़े हमने छोटी निकाली क्या है 36 तो हम क्या निकाल रहे है log 36 की value निकाल रहे है log 36 log 36 को हम किस तरह से लिख सकते है log 6 into 6 लिख सकते है बेटा तो हम कैसे solve करेंगे log 6 plus log 6 log 6 की value कितनी है log 6 की value कितनी है बेटा log 6 की value है 0.78 यहनिकि 0.78 plus 0.78 और इनको अगर add करोगे तो यह 6 है ना यहनिकि 1.56 इस तरह से यहाँ पर इसका answer आ गया यह log 36 की value है लेकिन हमने क्या करना है log 37 की निकानी है log 37 तो मैं क्या बोड रहा हूँ यह 36 की है तो फिर से वोई point के बाद जो दूसरी digit है उसमें क्या करना है 2 से increase करना है तो 2 से increase करा तो क्या है 1.58 तो यह आ गया log 37 की value बहुत आसान है जैसे लड़ू चापो आगे बढ़ते है log 99 की value कैसे निकालेंगे ध्यान दीजे बेटा बहुत important है हमें इसके करीब 100 है तो 100 हमें log 100 की value निकाल सकते है log 100 की value है ना log 100 की value हमें पता है 2 अभी हमने निकाली थी पहले है ना तो log 100 की value 2 आई अब एक बाद जहां रखना क्या इस value को मैं 2.0 मतलब 2.00 इस तरह से लिख सकता हूँ अब मुझे क्या करना है बेटा 99 की निकालना है यानि के 100 से 1 कम है तो point के बाद जो दूसरा digit होगा उसमें से क्या करना है 2 कम करना है decrease करना है ना decrease करना है तो क्या आजाएगा 2 decrease करोगे तो क्या आएगा हमारे पास यह आएगा log 99 के आजाएगी हमारे पास 1.98 है ना इस तरह से आजाएगा Is it clear? बहुत आसान है ऐसा है जैसे लड़ू बहुत आसान है चापो आगे बढ़ते हैं अमाली से उसने हमको गोला कि अब यह करके दिखाओ क्या log 2.5 की value निकाल के दिखाओ लॉग 2.5 की value कैसे निकालेंगे बहुत इसी है देखिए ध्यान से क्या log 2.5 2 और log 3 के बीच में आ रहा है तो इसको लिख लिख लीज एगा कि यह जो है किस के बीच में आ रहा है log 2 and log 3 के बीच में आ रहा है यह तो log 2 और 3 के बीच में midpoint पे आ रहा हो गए है 2.5 तो इसकी value जब भी midpoint की value निकालने तो क्या करते है जो उनके दो इनों की value होती है जिनके बीच में आ रहा है जैसे इसकी value है 0.3 और इसकी value है 0.48 log 3 की value है न तो उने दोनों value को DID करके half कर दे तो इन दोनों value को सम कर रहे हैं 0.3 plus 0.48 divided by 2 तो कितना हो गया यह 0.78 हो गया divided by 2 तो इसको काट हो गया तो क्या है गया 0.39 इस तरह से हमारे पास अंसर आ गया है ना तो यह एक बात ध्यां रखना इसको जो मैं होगा log 2.4 होगा ऐसे क्या होगा log 2.3 होगा ऐसे क्या होगा log 2.2 होगा ऐसे log 2.1 और ऐसे log 2.2 हो जाएगा ऐसे यहां पर क्या होगा 2.6 2.7 2.8 2.9 और इस तरह से यहां पर 3 ठीक है ना तो अब देखो किस तरह से हम बात कर रहे हैं log 2.5 की value हमने निकाल दी दोनों value को sum करके divided by 2 तो इतना हमारे पास आया तो अब हम बात कर रहे हैं कि 2.5 की value जब इतने आएगी तो 2.4 मतलब एक digit कम है जब एक digit कम होता है तो जो value हम निकालते हैं उसकी दूसरी value में से कम करके चलते हैं यानि कि यहाँ सब में क्या होगा यहाँ सब अगर हम करेंगे यहाँ से उपर तो इन सब में 2 decrease करते हैं चलना है तो जैसे यहाँ पास 2 decrease करा तो क्या शाएगा हमने पास 0.37 फिर से जो है 2 0.30 एना ऐसे यहां पर देखो बेटा ऐसे हम अब बढ़ रहे हैं यानि कि 2.5 की जब इतनी है तो 2.6 अब बढ़ रहा है तो अब जब बढ़ रहा है तो इस साइड हम क्या करेंगे 2 को increase करेंगे ध्या रखना वेटा ठीक है तो जब increase कर रहे है तो क्या हो जाएगा 0.1 हो जाएगा फिर 2 increase कर रहे है 4.5 फिर 2 increase कर रहे है 4.7 और ऐसे ही इसकी क्या होती है 0.48 है ना तो इस तरह से इसको भी याद रखना कि जैसे 11 की वैल्यू कि का दी जैसे मिठ प्रफॉइंट क görünे कर चले और समझ में हैं आगे बढ़ते हैं लिए z इसे अदिया है है यहाँ पे को हे पर रहे इसकोutar लेते हैं फुलेना इतना समझ में है तैसे hid हमें question दे दिया कि अब ये करके दिखाओ क्या तरह से log 199 की value निकाल के दिखाओ तो log 199 कैसे निकालेंगे ध्यान दीशेगा log 199 को क्या मैं ऐसे लिख सकता हूँ log 1.99 10 to the power इसको हम जाए 2 इस तरह से लिख सकते हैं क्या लिख सकते हैं मैटा हाँ तो अब ये इस तरह से लिख दिया तो अब इस log open करिएगा log 1.99 plus plus 2 हो जाएगा plus 2 log 10 log 10 की value कितनी है log 10 की value कितनी है log 10 की value 1 होती है log 10 की value 1 तो ये आ जाएगा 2 1 जड़ 2 हो जाएगा और log 1.9 क्या 1.9 जो है 2 के करीब है log 1.9 क्या 2 के करीब है है ना तो जब वह कई करीब है तो उसकी वैलू 1.99 जो है यहां पर लग बग जुह है जैसे दिपर यौग के टो यहां पर को फॉल ख्राइब हो एस मैं दूसरा को स्यं говорить वह बोल रहा है कि चलो हमने जब प्लस में यह नहीं कर लिग भी निकाल दी जैसे मान दिजे इसने देगे हमें, कम की value है ना श्तरी उसने بोल मुल दे है। log 0.12 की value निकाले लेंगे है। log 0.12 की value कैसे निकालेंगे। ध्याँ रखना लॉग 1 की value 0 है तो log 1 point.. यानी कि log 1 की value जब 0 है तो log 1 से कैसे करेंगे तो इसको भी हम क्या यहां पर जो है इस तरह से लिख सकते हैं क्या log 1 इस तरह से हम लिख सकते हैं log 1.2 into 10 to the power minus 1 लिख सकते हैं ना इसको हमने point इधर कर दिया तो minus 1 लिख दिया ठीक है तो अब हम इसको कर रहे है log 1.2 plus minus का minus 1 log 10 है ना इस तरह से तो log 10 की value 1 और यह हो जाएगा minus 1 log 1.2 log 1.2 क्या log 1 की value 0 है क्या log 1 की value अगर मैं बात करूं log 1 तो क्या है 0.00 इस तरह से तो log हम बात कर रहे है log 1 की value उतनी है यानि की 0.02 हो जाएगा ऐसे ही log 1.2 यानि की log 1.2 की value निकाल रहे है तो point के बात जो दूसरा है उसमें 2 बड़ेगा यानि की 0.4 तो इस तरह से यहां पर हम क्या लेक सकते हैं इसकी value इसकी value हम क्या लेक सकते हैं 0.04 है ना तो 0.04 minus 1 यह हो गया अब इसको solve करेंगे तो हमारे पास क्या आज आएगा यहां से 1 यानि की minus 1 प्लस इतना तो यह आज आजागे 0.96 इस तरह से आगया ठीक है यह हो गया बहुत आसान है बहुत ही आसान है जैसे तो ध्यान दीजिएगा जब log 1 की value 0 है तो log 1 से छोटी जिंतनी भी value आएंगी वो सब minus में लेके आएंगी ठीक है वो minus में निकलेके आएंगे आगे समझ में चापिएगा आगे बढ़ेंगे तो log हमने पढ़ लिया बेटा अब हम बात करते हैं लॉग किस तरह से होगा ध्यान दीजिएगा तो anti log क्याने की anti log कैसे करें दिखाँ दीजिएगा तो anti log में हम दो तरीके से निकालते हैं एक तो जब positive value होती है ठीक है यह positive को हम थोड़ा अच्छे से लिग लेते हैं जार positive value और दूसरा जो है जब क्या होता है negative value याना याने वाला तो ध्यान दीजिएगा बेटा किस तरह से तो हम बात कर रहे हैं कि यह पॉजिटिव की बात कर रहे हैं दूसरी साइट नेगेटिव की तो पॉजिटिव में माल लीजिए उसने आम एक उस वैल्यू दे दी कि बोल रहा है कि कोई एंटी लॉग एंटी का लॉग 2.78 की निकालिए जैसे बोल दिया कि एंटी लॉग 2.78 की वैल्यू निकाल दिया तो कैसे निकालेंगे ध्यान दीजिएगा बेटा जो यह वैल्यू रहेगी इसको 10 to the power पहुंचा देना है 10 to the power तो 10 to the power क्या हो जाएगा 2.78 ठीक है यह हो गया 10 to the power 2.78 अब 10 to the power 2.78 हो गया तो 0.78 इस तरह से तोड़ दिया अब हमने ध्यान देना है जो यह पॉइंट वाला है पॉइंट वाले को देखना है कि इसकी लॉग में क्या वैल्यू है इस पॉइंट वाले की जो है लॉग में क्या वैल्यू है तो हम बात करें 0.78 पॉइंट किसकी वैल्यू है 6 तो हम लिख तो आगे हमारे पास इसकी वैली एंटी लॉग की वैली इतनी बहुत आसान है ऐसे अगर हम बात करें अब जैसे उसने हमें बोल दिया एंटी लॉग एंटी लॉग 3.45 की वैली निकार नहीं किसकी वेटा एंटी लॉग 3.45 तो हम बोल रहें जो पॉइंट है मतलब जो यह नंबर है हमारे पास उसको हमें 10 to the power बत पहुंचा देने 10 to the power 45 जब हम इसको सॉल्प करेंगे तो तो इस तरह से अगर हम इसको तोड़ेंगे तो 10 to the power 3 into 10 to the power 0.45 हो जाएगा है ना इसी की तरह तोड़ दिया इसको अब यह पॉइंट में जो वैल्यू है तो पॉइंट में वैल्यू जो है उसको देखना लॉग में किसकी वैल्यू है तो लॉग में देखना जैसे 0.48 और यहां पर 0.45 तो यह किस के करीब जा रहा है यानि कि 3 की वैल्यू कितनी है वेटा लॉग 3 की वैल्यू है 0.48 जबकि हमें क्या चाहिए हमें चाहिए इस से कम वैल्यू तो यहां पर लॉग 3 से छोटी क्या होगा लॉग 2.9 होगा और ऐसे 2.8 होगा ऐसे 2.7 होगा इस तरह से ना तो हम बोल लेंगे दैसे 2.9 की वैल्यू निकाल तो इसमें से क्या आजाएगा दो कम हो जाएगा तो 0.46 ऐसे करें आधर टू तरह से तो हमारे पास इसको लिए सकते हैं यह आ गया हमारे पास किस की वैल्यू टू पॉइंट की वैल्यू तो हम यहां पर लिख सकते हैं कि यहां पर आ игра 2.8 इंटू यह 10 to the power 3, is it clear, तो बहुत आसान है, ऐसे बहुत जादा आसान है, ठीक है, ऐसे हम जो है, next बात करते है, कि एंटी लॉग, क्या, एंटी का लॉग, 0.84 की वैल्यू निकाले, माल नीज़े, ठीक है, तो हम क्या बोट रहे हैं, इस वैल्यू को 10 to the power पहुंचा देंगे, तो 10 to the power क्या हो जाएगा, 0.84, तो अब इसको तो नहीं तोड़े ti-गे, क्योंकि यहाँ पर पहले ही पॉइंट आ गया, अब हमने देखना है, पॉइंट में जो यह जो वैल्यू है, यह लॉग में किसी वैल्यु है, तो लॉग में किसी वैल्यू, इसकी वैल्यू इसकी वैल्यू वेट इसको कैसे करना है हम वही बोड़ रहे है कि इसको भी 10 to the power पहुंचा दो यानिकि 10 to the power minus 3.46 इसको और अब solve करो तो इसको क्या करना है 10 to the power minus 3 into इसको भी तोड़ दो 10 to the power minus 0.46 इस तरह से आजाएगा अब यहां पर minus हे बेटा यहां पर तो था दा डारेक्ली उसको देख रहे है पॉइंट में जिसकी वैल्व है तो हम उसी को डारेक्ली जो लॉग में देख रहे थे लेकिन यहां पर प्लस में ना होकर जो है minus में है, तो पहले इस value को हमें क्या करना है, plus में बनाना, तो plus में बनाने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, इसके साथ plus 1 करना पड़ेगा, जब plus 1 करा तो minus 1 भी करना पड़ेगा plus 1 minus 1 करके जो है क्या हो जाएगा, कुछ भी फर्क नहीं पड़ेगा तो plus 1 minus 1 इसके साथ कर दिया अब देखना जो minus 1 कर रहा है उसको तुम इसके साथ जोर देना जो minus की power होगी यहाँ पर तो यह कितना हो जाएगा 10 to the power minus 4 into 10 to the power यह कितना होगी माइनस 0. यानि कि अगर हम इसको solve परेंगे तो प्लस में आजाएगा कितना 0.54 इस तरह से आगया अब हमारे पास यह value positive में आगया अब positive में आगया तो अब हम देख सकते है कि इस key value कितनी होगी log में तो ध्यान दीजेगा हम बात कर रहे हैं यह किसके करीब है यह क्या इसके करीब है log 3 के करीब है तो log 3 की value हमने जैसे यहाँ पर देखा log 3 की value जो है क्या है 0.48 तो इस तरह से जब यह घट रहा था तो यह इस तरह से दो से digit से घट रहा था लेकिन अब हमें बढ़ाना है क्योंकि यह 0.48 से बढ़ा है तो हमने यहाँ पर बात कर रहे हैं जैसे हम बात कर रहे हैं बेटा log 3 की value तो क्या है log 3 की value 0.48 लेकिन हमें इस 4.8 से बढ़ी value चाहिए तो जैसे हम बोल रहे हैं 3.1 तो 3.1 की value क्या होगी इस दूसरे में हमें इस point के बाद जो दूसरी digit उसमें 2 increase करना है तो क्या करते हैं 0.5 हो गया 0.50 हो गया ऐसे 3.2 की value कितनी हो जाएगी 0.52 हो जाएगा और ऐसे 3.4 की value कितनी हो जाएगी 0.54 यहने कि हमारे पास यह value निकल के आगी log में यह value है यहने कि log 3.4 की value यह होती है तो अब लिख दीज़ेगा यहाँ पर इसको क्या लिख सकते है कि यह value किसके लिए आई log 3.4 into 10 to the power minus 4 अब निकल के आगी भहुत आसान है अब ऐसे ही जैसे मान लिख उसे हमारे पास question दे रखा यह question जो है बहुत important है question जैसे pH वाले में दे रखा जैसे मान लिख उसने जो equilibrium वाला questions है लावन की बात कर रहा कि बोल दिया उसने बोला pH की value हमारे पास इस तरह से question दे रखा है कि मान लिजए pH की value कितनी हमारे पास इस तरह से 3.46 है इस तरह से pH की value है तो बोलेगा कि क्या निकालिएगा h plus i n की concentration निकालिएगा तो हमें पता होता है pH जो है pH की formula वहाँ पर होता तो minus log h plus i n का concentration तो अगर इसको निकालेंगे तो minus log को हम क्या करेंगे यानि कि इस pH की value लिख दीगे पहले यानि 3.46 is equal to minus log h plus यह कर दिया अब इस minus को क्या मैं इदर ला सकता हूँ तो यहां से minus 8 आगे हमने इसको यहां ला दिया तो क्या यहां पर log इतना आगया अब मुझे क्या चाहिए h plus i n के concentration चाहिए तो यहां पर यह log इदर होके antilog हो जाएगा तो मेरे पास h plus i n के concentration क्या जाएगी antilog antilog minus 3.46 और इसको फिर solve कर देना minus 3.46 किस तरह से यही इस तरह सामने जैसा solve कर रख है तो इस तरह से यहां पर इसका answer आमारे पास निकल के आ जाएगा equilibrium ऐसे जो है गिप्स फ्री energy का भी यहां पर questions निकल क्या तो और गिप्स फ्री energy के regarding questions आता है कहां पर 12 में 11 में 11 में अगर thermodynamics की बात करें thermodynamics dynamics यह फिर 12 की लाक्ट्रोचेमिस्ट्री की बात करें लाक्ट्रोचेमिस्ट्री तो वहां पर भी questions निकल के आता है कि इस तरह से हमारे पास questions आ गया है वहां पर एक equations है बेटा delta G, delta G बोले तो गिप्स फ्री energy क्या है minus 2.303 nRT log kc, equilibrium constant इस तरह से यहां पर kc है अब वह बोलता है, इस kc की value निकाले तो एक बात यहां रखना बेटा यहां से भी जो आएगी log kc की value कुछ ना कुछ जो है, यहां से negative निकल के आने वाली है कैसे, अगर हम इस log kc को निकालें, तो यहां पर क्या हो जाएगा log kc is equal to यह पूरी की पूरी value इदर आगी, delta g upon minus, यह पूरा का पूरा minus हो जाएगा न बेटा, यह minus हो जाएगा और यह 2.303 upon में जो है, nrt करके यह आजाएगा, मान लिजे इसकी value कुछ ना कुछ करके तो मारे पास मान लिजे कुछ भी आगी मान लिजे, जो है, minus में क्या आगी minus 7.8, इसकी value आगी किसकी log kc की अब हमें क्या निकाना है, kc निकाना तो log उदर जाके anti-log हो जाएगा तो क्या हो जाएगा, anti log minus 7.8 इस तरह से आजाएगा न बेटा, तो अब इस anti-log को किस तरह से solve करना है बिल्कुल वह सी तरह से solve करना है जैसे हम बोड़ रहे थे, कि इसको 10 to the power पहुंचा तो 10 to the power minus 7, 8 पहुंचा दिया है ठीक है न, अब इसको तोड़ो, इसको तोड़ो तो किस तरह से तोड़ना है इसको, 10 to the power minus 7, into 10 to the power 0.8, इसी के साथ यहाँ पर minus है न, तो इसी के साथ plus 1, minus 1 करना है ठीक है ऐसा नहीं कि जो है, minus 1 पहले लिख रहे है plus 1 बाद में लिख रहे है, गलबर हो जाएक कोईशन पहले plus 1 लिखना है, क्योंकि इस value को plus करना है, तो plus 1 लिखना है, then minus 1 तो minus 1 को जो है, इसके साथ जोड देना है तो यह हो जाएगा, 10 to the power minus 8 into यह जो है, यहाँ पर क्या आए जाएगा, इसको solve करके, क्या रहा है 10 to the power plus में 0.2 यह आगे, अब 0.2 देखना है 0.2 किसकी value है 0.2 जो है, किसकी value है log में, 0.2 किसकी value होगी तो यानि कि log 2 से कम होगा हो, है ना, तो log 2 से कम मान लिजेगा, जो है, log 1.9 की value हो सकती इतनी है, फिर 1.98 की value हो सकती है 1.9 या फिर 1.8 है ना, 1.8 into 10 to the power minus 8 इस तरह से यहाँ पर answer निकल के, हमारे पास आ जाएगा, बहुत आसान है बहुत आसान है, चापिएगा हमारे पास antilog log complete हो गया अब हम जो है, कभी भी antilog log में नहीं आटिकेंगे बेटा, विल्कुल ध्यान से चलना है इस चीज़ को, और कहीं doubt आए तो comment section में जरू लिखना मैं उस doubt को तुमारा चुटिगियों में solve करोगे झाल